हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम की निदेशक मंडल की बैठकें होटल हॉलिडे होम में आयोजित की गई, जिसकी अध्यक्षता कैबिनेट रैंक और निगम के उपाध्यक्ष आर एस बाली ने की। बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। जी एस बाली ने बताया कि एच पी टी डी सी के आय में निरंतर वृद्धि दर्ज की जा रही है। इस वर्ष भी एच पी टी डी सी की आय में आशातीत बढ़ोतरी हुई है।
पहले आप सबका मैं धन्यवाद करता हूं कि आज आप लोगों ने वक्त निकाला है। आज हमारी बड़ी क्रूशियल और बड़ी इम्पोर्टेंट जो हमारी बी ओ डी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बैठक होती है, जिसमें हम सभी पूरे प्रदेश में जो एच पी टी डी सी के होटल हैं या एम्प्लॉयज़ हैं, हमारे हज़ारों लोग पूरे प्रदेश में और देश में काम करते हैं, जो अलग अलग राज्यों में भी काम करते हैं, जो एच पी टी डी सी हिमाचल प्रदेश जो हमारा कॉरपोरेशन है टूरिज़्म का, उसके एम्प्लॉयज़ हैं। और अगर मैं अलग अलग स्टेट बोलता हूँ तो इसके अंदर बंगाल में, कैलकाटा में भी हमारे लोग काम करते हैं, हमारे दफ्तर हैं। हमारे लोग महाराष्ट्र में भी काम करते हैं, बॉम्बे में हमारा दफ्तर है। ऐसे अनेकों स्टेटों में हमारे दफ्तर हैं। दिल्ली में हमारा दफ्तर है, चंडीगढ़ में हमारा दफ्तर है और अलग अलग जगह हमारी प्रॉपर्टी है, होटल है, जिसके अंदर सारे लोग अलग अलग जगह पे काम करते हैं। हज़ारों लोग हिमाचल प्रदेश में, तकरीबन साठ यूनिट है हमारे पूरे प्रदेश में और देश में, उसके अंदर एच पी टी डी सी के हमारे एम्प्लॉयज़ काम करते हैं। पहले आप लोगों की आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, हमारी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं अपने एच पी टी डी सी पूरे परिवार को दीपावली की दोबारा से पुनः ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। दीपावली के बाद ये हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, ये बड़ी ऐतिहासिक प्रेस कॉन्फ्रेंस है, क्योंकि इसके अंदर हमने बहुत बड़े निर्णय लिए हैं। आज इसके साथ मेरे साथ एम डी साहब आई ए एस राजीव कुमार जी बैठे हैं, मेरे साथ अंबर जी बैठे हैं जो डायरेक्टर हैं टूरिज़्म के, और साथ में सोनी जी बैठे हैं जो डायरेक्टर हैं टूरिज़्म के, और साथ में तनेजा जी जो कि जनरल मैनेजर हैं, हेड हैं टूरिज़्म के कॉरपोरेशन के होटल्स के हिमाचल प्रदेश में। आज एच पी टी डी सी के जो एम्प्लॉयज़ हैं उन सब के लिए हम एक नई चीज़ लेके आए हैं। सबसे पहले तो आपको बताने में मुझे अत्यंत खुशी महसूस होती है कि एच पी टी डी सी के रेवेन्यू में इस साल इजाफा हुआ है। एच पी टी डी सी का जो रेवेन्यू है हमारे होटल जो हैं वो चाहे पुराने हुए हैं पर हमारा रेवेन्यू जो है वो बड़ा है। इसका मतलब जो हमारी स्ट्रेटेजिक लोकेशंस हैं और जो हमारे पुराने होटल जिनका चार्म है, जो हेरिटेज होटल है, पुराने होटल हैं, और आज हमने उनको से काफ़ी सारे होटल रेनोवेट कराए हैं। जिस होटल में आप खुद बैठे हैं, इस समय प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, ये भी रेनोवेट हुआ है, इसका रेस्टोरेंट भी रेनोवेट हुआ है, इसके रूम्स भी रेनोवेट हो रहे हैं। और ऐसे हमने चरणबद्ध इसके अंदर हम पूरे एच पी टी डी सी का जो चेहरा है उसको बदलने जा रहे हैं। एच पी टी डी सी के जो होटल्स हैं, उन होटल के अंदर और जो हमारी प्रॉपर्टीज़ हैं उसके लिए हमारे एम्प्लॉयज़ के बारे में सोचते हुए, क्योंकि मैं एम्प्लॉयज़ के बारे में भी जो परिवार के सदस्य होते हैं उनके बारे में भी आपको सोचना पड़ता है। एच पी टी डी सी सबसे पहले तो सेवा करने की ऑर्गेनाइजेशन है। हम लोग अतिथि देवो भवा इसको अपने जहन में लेके चलते हैं और पूरे देश से जो पर्यटक आते हैं उनका सबसे पहले जो उनको सेफ्टी और मोस्ट ब्यूटीफुल रूम और बेस्ट सर्विसेज जो मिलती हैं वो एच पी टी डी सी में मिलती हैं। सेफ्टी इसलिए क्योंकि गवर्नमेंट का ही हमारे सारे सरकारी मुलाजिम जो सारे कॉरपोरेशन में काम करते हैं, और जब हिमाचल सरकार ने आ, कोई ऐसी बड़ा आ, इतना कॉरपोरेशन बनाया है और कहीं ना कहीं हिमाचल सरकार के ही सारे अफसर इसमें नौकरी करते हैं, इसमें काम करते हैं, तो मुझे लगता है कि इसके अंदर लोगों को सेफ्टी महसूस होती है, इसके अंदर लोगों को सिक्योरिटी महसूस होती है। हमारे होटल जो हैं वो सबसे खूबसूरत लोकेशंस पे हैं। ऐसी लोकेशन कहीं नहीं मिल सकती, क्योंकि जो सरकारी भूमि होती है वो हर जगह है और सरकारी भूमि में जो सबसे सुंदर भूमि है उसमें होटल बनाए गए हैं। तो अपने यू एस पी को, जो हमारा यू एस पी है उसको भांपते हुए, उसको जानते हुए, उसको पहचानते हुए हमने इसको आगे बढ़ाने का काम किया है। और आगे बढ़ाने के लिए हमने इसके अंदर बड़ा एक सिंपल मापदंड रखा कि जो ए कैटेगरी होटल है जो हमारे मुनाफे में है, जो बी कैटेगरी होटल है जो हमारे उससे कम मुनाफे में है, और जो सी कैटेगरी होटल है जो हमारे नुकसान में है, हमने उन सब के लिए एक स्ट्रेटजी फ्रेम की। सबसे पहले जो होटल हमारे बहुत अच्छा कर सकते हैं उनको बड़े स्तर पे रेनोवेट करने का काम किया जा रहा है। और रेनोवेशन के लिए हम मनाली के अंदर चार होटल लेके आए हैं। ये चार होटल जो हैं, ये रोहतांग होटल, नगर कैसल और उसके साथ साथ कुल्लू के अंदर दो होटल और मनाली में क्लब हाउस।
शिमला से कैमरामैन Yugmarg TV.